और एक खुशी कबरी भी आपको देना है हमारे शकील साब ने अभी अभी पूछ रहे थे कि हमारे मैनाटिस के लिए भी बगर बैंक कांसेंट बगर खुद की पैसे नहीं लगाते हुए पूरी सरकार के तरफ से एक लाक रुपया स्कीम होना बोलके अभी शकील साब ने पूछ रहा था मैं आपको ये कुश कबरी देना है महमुद अली साब ने एक अफ़ते पहले ही सीम साब से मिलके ये ऐसा स्कीम हमारा मैनाटिस में भी बहुत गरीब लोग है बैंक में जिगए तो कांसेंट नहीं मिल रहा हमें एक लाग सीधा सीधा देने के स्कीम होना बोलके महमुद साब ने सीम साब से पूछे थे जब वही था मैं भी सीम साब ने मेरे तरफ देखके बिकाज मैं फाइनांस मिनिस्टर हूँ मेरे तरफ देखके हुकम दे दिये कि दो दिन में मुझे फाइल होना चाहिए हम माइनर्टिस के लिए भी एक लाग रुपया बगर बैंक कंसेंट सीधा सीधा हुकुमत से देने वाला है वो एक दो दिन में एक दो दिन में जीवो निकलने वाला है CM साब ने आलड़ी हुकुम दे चुके है ये कुछ कबरी मैं आपको देना चाहता हूँ ये एक हफ़ते दस दिन के अंदर सीधा बगर बैंक कलोन जो आलड़ी आप लोग अप्लिकेशन रख चुके हैं आप लोगों को एक लाग रुपया स्कीम मिलने माला है बाई ये एक बात आप सब लोग सोचने की जरुवत है कांग्रेस पार्टी कभी भी वो मैनार्टीज को एक वोट बैंक थरीके से बनके फाइदा उठाए लेकिन अपने भलाई के लिए कुछ काम नहीं करे कांग्रेस पार्टी बोलना एक है करना एक है एहचे न्यूस को लाइक करें शेर करें और सबस्क्राइब करना ना भूलें